ही गाइस वल्कम बैक इन यह चूप चानल निको चोधरी व्लोक्स मैं हूँ नताशा मेरे पास में कोमेंट आ रहे हैं धमकिया आ रहे हैं कि भाई मैं सपना के सपोर्ट में वीडियो ना बनाओ मैं बीच में ना बोलू मैं क्यों बोल रही हूँ मुझे नहीं बोलना है ये है वो है धमकि बड़ा कमेंट है जो की गया है रिव्यू सेक्शन में खेर भाई साब जिसने भी आपने भी कमेंट किया है मैं आपको ये कहना चाहूंगी कि बोलने की आजादी आपने सुनी है क्या मैंने किसी के यहाँ पर character पर उंगली उठाई है क्या मैंने किसी को गरत बोला है नहीं तो फिर आप कैसे रोक सकते हो अगर आपको इतनी problem है आप जो भी हो कि सपना के नाम पर क्यों बोल रही हो या फिर जब मुझे सच्चाई नहीं पता मैं क्यों बोल रही हूँ तो सच्चाई तो बहुत कुछ दिखाई दे रही है और अब वीडियो में भी दिखाई दे वाली है सच्चाई तो उस बंदे को public ने दिखा दी है किस बंदे की मैं बात करी हूँ मैं उनी की बात करी हूँ जिनकी सपना ने जिनके बाने में बताई थी अब ये बंदा किस तरीके से सपना के नाम पे व्यूज ले रहा है पहले से वो भी मैं बताऊंगी सब कुछ explain करूँगी और एक बात और कहना चाहूँगी भाई तुम कितनी ही रिपोर्ट करा लो कितनी भी कुछ करा लो मेरे चैनल डाउन जायेगा मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन मैं बोलूँगी वो ही जो सच्चाई होगी और अच्छा होगा ठीक है तो अपनी प्रोब्लम करप्या करके अपने पास रखे और मुझे नहीं पता है कोमेंट करने माला को होने लेकिन ये फेक आईडिया है तो नेक्स टाइम से ऐसी हरकत करने से पहले ज़रा सोच लिजएगा चलिए बात करते हैं किसके बारे में सपना चोधरी के उस लेटिव के बारे में जिन्होंने सपना के लिए भी टॉंट मारा था अब बताती हूं मैं पूरा मामला क्या था कल सपना की तरफ से तो बात बता दी थी मैंने इन भाई साब ने क्यों बोला अचानक से वो भी मैं बताती हूँ, अभी कुछ दिनों पहले इन भाई साब के जो दादी है उनकी डैत हो गई दादी की डैत का व्लोग भाई साब ने ऐसा डाला हुआ है जैसे कि किसी की शादी गव लोगो सच बता रही हूँ, मतलब वहाँ पर लोग पबलिक इतनी जादा खुश हो रही है हसस के वीडियो बना रहा है, मतलब कुछ भी, कुछ भी भाई साब की जो वीडियोज है, इनके चैनल पर जो वीडियोज है उनमें mostly सपना जहां भी दिखेगी सपना के थमनेल लग रहे है टाइटल में सपना का नाम आ रहा है, इतना ही नहीं निकी जो डीपी है उसमें भी इनका खुद का फोटो है, इनकी जो बेहन है, जो सपना की हाँ पर रहती है सपना के नाम पर व्यू लेना, तो उसमें कोई प्रोब्लम नहीं है, बहुत से लोग व्यू ले रहे हैं लेकिन एक बात मैं कहना चाहूंगी, सपना की फैमली ने कभी सपना के नाम पर व्यू लेने की कोशिश नहीं करी सपना ने कभी अपने फैमली को प्रमोट नहीं किया सपना प्रमोट करती तो आज उनके फैमली की financial condition कभी जाद अच्छी हो जाती ये मैं उन लोगों के लिए बोल रही हो जो लोग सवाल उठाते हैं कि सपना अपनी फैमली को पैसा दे रही है सपना चाहती है कि वो अपनी फैमली का करे जिल लोगों को डर है कि सपना अपनी फैमली को कही पैसा ना देने लगे तो उन लोगों के लिए एक आईल ओपनर है भाईया उसको देना होता हो पहले अपनी फैमली को stand करती है और उसको मैन तो एक केछे उसको करना चाहिए एगर वह ऐसा करती है उसकी फैमिली की हालत जो है वोर जादा अच्छी होती है तो यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि वो लोग भी काफी टाइम से कुछ बहुत कुछ जेलते आ रहे हैं कब तक यह चीजे देखेंगे जब दूसरे लोग जो आपका फायदा उठा रहे हैं उपर से आप ही को बुरा बना रहे हैं तो आप अपनी फैमली को फायदा क्यों नहां दे? इतना ही नहीं अब लोग सवाल ही कर रहे थे इनके चैनल का जो नाम है तो आप इनके चैनल का नाम सर्च कर लीजmart बॉए अगर आप डालेंगे तो इनका नाम भी साथ में आजाएगा नाम के साथ में इनका D से नाम शुरू होता है और Snappy Boy अगर आप डालेंगे तब नाम आ जाएगा तो Snappy Girl से Snappy Boy भी चुराया हुआ है खेर उसके बाद में भाई साब ने Explain क्या किया था मैं ये भी बता देती हूँ आपको जो इन्होंने जो अपनी दादी की जो मृत्यू वाली जो वीडियो डाली थी उस पर जो लोग है वो बहुत कमेंट कर रहे थे कि भाई अपनी बुआ को समझाओ अपने फूपा जी को समझाओ कि भाई सपना के साथ ऐसा ना करे यह है वो है यह है लगबग एक महीना पहली की बाद जब सपना के घर में प्रोब्लम हो रही थी क्योंकि सपना को लोग बहुत चाहने वाले हैं बहुत पसंद करने वाले हैं तो वे सी बात है लोग चाहते है कि इनकी फैमिली एक रहे एक साथ रहे तो जहां फैमिली को लगता है लोगों को लगता है वो महा कोमेंट कर देते हैं तो इस पर भाई साब ने भी वीडियो बनाई कि मैं बहुत बिमार था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया आप लोगों के सवाल का जवाब मैं यह देना चाहता हूँ भाई लोगों ने आप से कोई सवाल नहीं पूछे थे लोगों ने आपको कहा था कि उनकी फैमिली को एक करो ना कि तोड़ने के लिए कहा था ना कि आपको कहा था कि आप पोर कोलो कि कौन सही है कौन गलत है पब्लिक को ये नहीं जानना कि उनकी family में क्या problem हो रही है क्यानी हो रही है पब्लिक सिर्फ चाहती है कि family सही रहे क्योंकि पब्लिक उनको प्यार करती है ना कि उनकी घर को controversy की तरह देखती है तो इतना भी किसी के को नीचे गिराने के लिए कुछ भी मत बोलो कि आप कुछ भी बोलते चले जाओगे और जो कंडिशन इस वक्त में खड़ी हो रही है ना सपना के साथ में उनकी कही न कहीं जिम्मेदार इस थरीके के रिष्टेदार है जो उनका फायदा भी उठा रहे हैं और पीछे उनी की बुराई कर रहे हैं तो ऐसी हरकते ना करें आपने अपने ही पैर पे कुलाडी मार लिया है उससे जादा कुछ नहीं किया है अब भाईसा आपको अपने कॉमेंट सेक्षन तक ओफ करने पड़ गया है तो यही कहेंगे कि चलो भाई कई बार ऐसा होता है इन लोग वीडियो बनाने के चक्कर में या कुछ भी बोल देते हैं लेकिन आप बड़े हैं तो थोड़ा सोस समझ के बोलो कि आप किसको क्या बोल ले हो देखो आपको कितना जादा हेट मिल गया और अगर आप आके वीडियो डालते हो तो आपको इसी तरीके से हेट मिलेगा इमेज क्लियर करनी मुश्किल हो जाएगी तो ऐसा हरकते ना करें ये हरकते बहुत जादा शर्मनाक है जो आप कर रहे हो फिलाएगी